हाय फ्रेंड, नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube चैनल हेल्थ गुरुजी में। दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आप लोगों को बिच्छू के जहर उतारने वाला घरेलू दवा बताऊंगा। अभी बरसात का मौसम चल रहा है और बरसात के मौसम में सांप बिच्छू का सबसे ज़्यादा खतरा बना रहता है। सोनू जी ने कल कमेंट किए थे कि सर बिच्छू के विषय में वीडियो बनाएं, क्योंकि अरे जाहिर सी बात है अभी बरसात का मौसम चल रहा है, बरसात के मौसम में सांप बिच्छू का खतरा बना रहता है। इसके बाद एक है राम लगन जी कमेंट किए कि आपका अपना मोबाइल नंबर भेज दीजिए, बात करनी है। मैं आप लोगों को अपना ईमेल आईडी दे रहा हूँ, आप मुझे मेल करके जो भी प्रॉब्लम है आप बात कर सकते हैं। देखिए हेल्थ गुरुजी एक यूट्यूब चैनल ही नहीं बल्कि एक छोटा सा परिवार है। मैं हर वीडियो में बोलता हूँ मेरे इस परिवार के सभी सदस्य हमेशा स्वस्थ रहे, हमेशा निरोग रहे। अगर आपको किसी भी तरह की कोई दिक्कत है, प्रॉब्लम है, कोई भी आप समस्या से घिरे हो तो आप मुझे जो है मेल करके बात करें, मैं बिल्कुल ही आपकी रिप्लाई दूंगा, कोशिश करूंगा आपकी जो भी समस्या है वो जल्द से जल्द ठीक हो जाए। तो अभी तक चैनल subscribe नहीं किया तो चैनल को subscribe कर लीजिए, बाजू में बने बेल का आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि जब भी मैंने वीडियो डालूँ हेल्पफुल इसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत सबसे पहले मिल सके। मैं आपको लोगों को बताना चाहूँगा बिच्छू बहुत ही ज़्यादा जहरीला जीव है, खतरनाक जीव है। इसके काटने के बाद पूरे फिर शरीर में दोस्तों पसीने से थप थप हो जाता है। देखिए बिच्छू काटने पर आप जो है नींबू का प्रयोग कर सकते हैं। मेरे हाथ में रखे जो चीज़ देख सकते हैं नींबू है। नींबू सबसे बेस्ट दवा है बिच्छू के जहर को उतारने के लिए। नींबू का रस बिच्छू के दंश स्थान पर मलने से, यानी कि इसका काट करके आपको इस प्रकार से एक हिस्से लेना है और इसे मलना होता है। हर प्रकार के बिच्छू के जहर, चाहे काले बिच्छू हो चाहे भूरे बिच्छू ने डंग मारा हो, हर प्रकार के बिच्छू के जहर को खत्म करने का काम करता है। क्योंकि दोस्तों नींबू बहुत ही ज़्यादा तीखा होता है, तीखा होने के साथ साथ दोस्तों इसमें सिट्रिक एसिड भरपूर मात्रा में होता है। कुछ ऐसे इंग्रेडिएंट पाए जाते हैं आयुर्वेद के अनुसार ये बिच्छू के जहर को उतारने के लिए सबसे रामबाण दवा है। कोई भी अगर आपको दवा नहीं मिलते उधर उधर बहुत सारे अपनी दवा के लिए परेशान हो गए बिच्छू काटने पर, तो ये दवा करना, ये नींबू वाला प्रयोग बिल्कुल ही बिच्छू की जहर उतर जाते हैं। इसके बाद दोस्तों दूसरा दवा लकड़ी का कोयला, इस प्रकार से आप हमारे वीडियो में देख सकते हैं। तो लकड़ी के कोयला को आपको घिस करके बिच्छू के जो जहाँ पे डंक मारे हैं, आपको बिच्छू के जहाँ पे दंशित स्थान है नजर आ रहे हैं वहाँ पे लगाना है, इससे भी बिच्छू के जहर उतर जाते हैं। तीसरा दवा धतूरे के पत्ते, हमारे वीडियो के माध्यम से देख लीजिए इस प्रकार से होता है धतूरे के पेड़। तो धतूरे के पत्ते को पीस करके लगाने से बिच्छू की जहर हमेशा के लिए खत्म हो जाती है। यानी कि दोस्तों आपको आने वाले टाइम में खतरा नहीं रहेंगे। मतलब ऐसा होता है ना, कभी-कभी बिच्छू की जहर उतर जाती है, इसके बाद फिर से चढ़ जाते हैं। तो ये धतूरे के पत्ते पूरी तरह से उतार देते हैं, इसमें किसी भी तरह का संशय नहीं है। दोस्तों मैं आप लोगों को एक अंग्रेजी दवा भी बता देता हूँ, ये आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पे मिल जाएंगे। सिलिसिस दो सौ फाइव एम एल आता है। एक एक ड्रॉप आपको तीन बार दस दस मिनट के अंतराल में जीभ में डालना होता है। इसे क्या फ़ायदा होता है, बिच्छू की जो कटे डंग रहते हैं, घुस जा रहते हैं, निकल नहीं पाते, वो जिस रास्ते से आया रहता है उसी रास्ता से निकल जाते हैं। और इस दवा की खास बात और है कि जैसे कि कभी-कभी पैर पे सुई लग जाते हैं, कांटे घुस जाते हैं या मधुमक्खी बर्या ततैया वगैरह काट लेते हैं, अपने डंग छोड़ देते हैं, तो वो भी दोस्तों जिस रास्ते से आया रहता है उसी रास्ते से निकल जाते हैं। तो यह थे कुछ छोटा सा घरेलू टिप्स है जो कि आप लोगों के साथ में शेयर किया। अगर आपको लगता है कि हमारे इस वीडियो से बहुत से लोगों का भला हो सकता है तो आप हमारे इस वीडियो को अपने दोस्तों यारों में अपने परिवार वालों में, फेसबुक में, व्हाट्सएप में आगे जरूर शेयर करें ताकि उन्हें भी यह जानकारी मिल पाए। और आने वाले समय में हो सकता है अगर किसी को बिच्छू डंक मार ले तो ये वीडियो देखे रहेंगे तो अपना घरेलू उपचार कर सकते हैं, परेशान होने से बच सकते हैं। तो ये थे छोटी सी जानकारी। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।